जय जय राम, जय सिया राम, जय हो बागेश्वर धाम सरकार। हम सभी को पता है कि इस बार 5 मई 2023 को जो लगने वाला चंद्र ग्रहण है, इस चंद्र ग्रहण के दिन हमारे गुरुजी ने कुछ खास उपाय करने को बताया है कि बस मात्र एक मुट्ठी चावल से कुछ खास उपाय आपको करना है, जिससे आपके घर में से नकारात्मक शक्तियाँ, बुरी शक्तियाँ, शैतानी या किसी प्रकार की कोई बीमारी हो, कोई कष्ट हो, कलेश हो, कलेह हो, हर प्रकार से दुखों से आप मुक्त हो जाएंगे और दिन दूना रात चौगुना आपके घर में वृद्धि होने लगेगी। और जितने भी राशियां होती है, बारह प्रकार की जो राशियां होती है, सभी राशियों के लोगों को भी कुछ ना कुछ प्रभाव पड़ता है। इस वजह से सभी लोगों को जानना ये जरूरी है कि किस प्रकार के राशि का कैसा प्रभाव पड़ेगा इस प्रकार जो चंद्रग्रहण है। लेकिन जो हमारे गुरुजी ने इन चावल के दानों से जो उपाय करने को बताए हैं, कोई भी आदमी हो, किसी प्रकार का कोई भी राशि का आदमी हो, यदि वे लोग इन उपाय को करते हैं तो उनके ऊपर यदि शनि दोष है या राहु का दोष है, किसी प्रकार का कोई कुंडली का दोष है, हर प्रकार के दोष से वह मुक्त हो जाते हैं। वैसे इस चंद्र ग्रहण के दिन जितने भी लोग तांत्रिक होते हैं, वे लोग अपनी शक्तियां को सिद्ध प्राप्ति करने के लिए इंतजार करते हैं। वैसे इस बार का जो चंद्र ग्रहण लग रहा है, इस साल का पहला चंद्र ग्रहण और डेढ़ सौ साल के बाद ये अद्भुत संयोग बना है कि ऐसा चंद्र ग्रहण मिला है, जिसका हमें भरपूर तरीके से उपयोग करना चाहिए। यदि हम सुख समृद्धि चाहते हैं, धन चाहते हैं, किसी प्रकार की कोई परेशानी में झेल रहे हैं, आपका व्यापार कम चल रहा है, तो बस मात्र आपको एक मुट्ठी के चावल के दाने से आपको जो गुरुजी ने उपाय बताया है, इन उपाय को करिए, आपके घर में दिन दुनी रात चौगुनी आपके घर में वृद्धि होगी। ऐसा कहा जाता है कि चंद्र ग्रहण के दिन माता लक्ष्मी साक्षात धरती पर आती हैं और विचरण करती हैं। जिसके घर जैसा वेशभूषा, जैसा बर्ताव मिलता है, जैसा व्यवहार मिलता है, वो देखती है और वो घर में प्रवेश कर जाती हैं। बस इस उपाय को कर लें और आपके घर में माता लक्ष्मी अवश्य ही चली जाएंगी, क्योंकि गुरुजी ने जो भी बात कहते हैं वे झूठ नहीं बोलते, हंड्रेड का हंड्रेड परसेंट सत्य बोलते हैं। इस वजह से आपको 108 चावल के दाने ले लें, जो इसी चावल को अक्षत भी कहा जाता है। अक्षत मतलब अखंडित चावल, कोई टूटे हुए चावल, फ्रेश चावल लेना। चावल के जो दाने हो उसमें किसी प्रकार की कोई टुकड़ा व किसी अन्य चीज उसमें नहीं मिला, फ्रेश चावल होना चाहिए। उन्हीं चावल को आप जो है कर लीजिए। वैसे जो ये चंद्र ग्रहण लग रहा है 5 मई 2023 को लगता है, और चंद्र ग्रहण तब लगता है जब सूरज और चंद्रमा के बीच में पृथ्वी आ जाती है, तो पृथ्वी की छाया चंद्रमा पर पड़ती है तो वही चंद्र ग्रहण लगता है। लेकिन जो चंद्र ग्रहण का समय है शाम को आठ बजकर चौवालीस मिनट पर शुरू हो रहा है और यह एक बजकर दो मिनट पर खत्म हो जा रहा है। पूरा का पूरा जो इसका टाइम पीरियड है चार घंटा सत्रह मिनट ये जो चंद्रग्रहण रहेगा। लेकिन ये जो चंद्रग्रहण होता है ये हमारा पहले से ही शुरू हो जाता है, जिसको हम लोग सूतक काल बोलते हैं। इन नौ घंटा पहले से ही चंद्रग्रहण अर्थात नौ घंटा पहले से ही सूतक काल शुरू हो जा रहा है। सूतक काल का जो समय है ग्यारह बजकर के चौवालीस मिनट पर सूतक काल का समय शुरू हो रहा है। और जो भी लोग ज्योतिष होते हैं, जो भी लोग ब्राह्मण होते हैं, पंडित होते हैं, वैज्ञानिक होते हैं, जो कुछ भी अपना उपाय करना होता है इसी सूतक काल में करना शुरू कर देते हैं। तो जो भी गुरु जी ने उपाय बताया है आपको उस उपाय को भी सूतक काल में ही शुरू करना है, अर्थात ग्यारह बज के चौवालीस मिनट पर शुरू हो रहा है और आठ बज के चौवालीस मिनट इसके बीच में ही आपको जो कुछ भी उपाय करना है आप उन उपाय को कर लीजिए, ताकि आपके काम जो है हर प्रकार के काम जो है पूरे हो सके। तो चलिए हम लोग सब एक एक उपाय को जान लेते हैं। हमें मनवांछित चाहिए, इच्छा पूर्ति चाहिए, आपके घर में कमा रहे हैं पैसा नहीं आ रहा है, रुक रहा है, पैसा टिक नहीं रहा, आपका व्यापार नहीं चल रहा, हर प्रकार के आपके उपाय के लिए गुरुजी ने एक मुट्ठी चावल अर्थात अक्षत से करने के लिए बताया है। आप इन उपाय को एक एक करके सुन लीजिए। लेकिन मैं चाहता हूं कि यदि अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब कर लें, और यदि आपको ना, ना, नॉलेज अच्छी लग रही हो, अच्छी आपके लिए उपयोगी है, तो आप इस वीडियो को लाइक भी जरूर कर दीजिएगा। तो सबसे पहले हमारे गुरुजी ने बताया है धन प्राप्ति के उपाय। आप बस एक मुट्ठी चावल से यदि आप इन उपाय को करते हैं तो धन जो है चुंबक की तरह आपके घर में खिंचाएगा और हमेशा के लिए धन जो है माता लक्ष्मी आपके घर में प्रवेश कर जाएंगे। ये जो कार्य करना है सूतक काल में, अर्थात ग्यारह बज के चौवालीस मिनट के बाद और आठ बज के चौवालीस मिनट से पहले ही इनके बीच में हमको इस काम को कर लेना है। सबसे पहले हमको क्या करना है, मार्केट से लाना है ताला चाबी, और उस ताला चाबी जो भी ले वो जो है ताला चाबी बंद हुआ रहे, बंद ताला चाबी ले, ठीक है। उसके बाद से हमको क्या करना है कि लाल कपड़ा, लाल कपड़ा और एक मुट्ठी चावल का दाना लाल कपड़े पर रख दें और ताला चाबी भी उसमें रख दें, ठीक है। उसको एक पोटली बना दें, ठीक है। उसको पोटली बना करके और शाम के समय में, ठीक है, उस जगह पे हमको रखना है। उसके पहले हमको अपने पूजा स्थान पर रखे रहना है, लेकिन शाम जैसे ही होती है उसको उस जगह पर ले जाकर रख देते हैं, छत पर, किसी कोने में ले जाकर के छत पर, ऐसी जगह पर रख दें जहां पर उस चंद्रमा की रोशनी उसके ऊपर पड़ सके। और जब ये आपका चंद्रग्रहण अर्थात 5 मई को 1 बजे खत्म हो जाएगा, अगले दिन 6 मई को उस ताला चाबी या अर्थात उस पोटली को जो आपने बांधा हो उसको ले जा करके हनुमान जी के मंदिर में या किसी मंदिर में ले जा करके किसी साधु सन्यासी को दान कर दें। तो ऐसा करने से आपके घर में धन प्राप्ति चुंबक की तरह आएगा।
दूसरा उपाय हमारे गुरुजी ने बताया है, यदि आप कमाते हो और आपके घर में बचत नहीं होता, धन टिकता नहीं है, तो उसके लिए आपको क्या करना है, आप क्या काम करिएगा, पीतल की कटोरी लीजिएगा, पीतल की कटोरी ले लें या पीतल की गिलास ले लें, पीतल का चम्मच ले लें या पीतल का कुछ चाबी का गुच्छा ले लेते हैं, कुछ भी पीतल का ले लेते हैं। और उसके बाद से लाल कपड़ा में, ठीक है, लाल कपड़ा में एक मुट्ठी चावल के साथ क्या करते हैं, रख करके पोटली बना लेते हैं। अब पोटली बनाने के बाद उसको हम लोग लाल मोली से बांधते हैं, ठीक है, मोली ले ले, कुछ भी बांधने वाला काम करेंगे हमेशा लाल मोली धागे से ही करेंगे, ठीक है। लाल मोली धागे से बांध करके अपने घर के दक्षिण कोने में रख दें, दक्षिण के घर के कोने में कहीं पर ऊपर जो टांग दें। इससे क्या होता है कि आपके घर में जो है बचत यदि नहीं हो रहा था तो आपके घर में बचत भी होने लगे, आज जो पैसा कमाते हैं धन टिकेगा भी और दिन दूना रात चौगुना आपके घर में वृद्धि होने लगेगी, ठीक है। अच्छा, गुरुजी ने और क्या आपके उपाय बताया, आपके घर में बरकत नहीं हो रही, उन्नति नहीं हो रहा, आपके घर पर बुरी नजर हो, नकारात्मक शक्तियों का वास हो गया हो, तो आप वहां पर क्या उपाय करेंगे। तो चंद्र ग्रहण के दिन 5 मई 2023 के दिन ही ये आपको सूतक काल से ही काम शुरू करना है। सबसे पहले आपको करना क्या है कि काला कपड़ा लेना है। ये बुरी नजर वालों के लिए कहता है कि बुरी नजर वाले तेरा मुंह काला, तो काला कपड़ा आप ले लीजिए और काला कपड़ा में एक मुट्ठी चावल, ठीक है, एक मुट्ठी चावल लेकर के मोली धागे से आप लोग अच्छे से बांध लें। और उसके बाद से अच्छे से बांधने के बाद हमारे घर में जितने भी सदस्य हों उन सदस्यों के ऊपर से एक बार दाहिने से घुमा लेते हैं और एक बार बाएं से घुमा लेते हैं, ठीक है। उसको ले जा कर के 5 मई के दिन चंद्रग्रहण लग रहा है, उसको घुमाने के बाद आप जो है चंद्रमा की रोशनी में रख दें और रोशनी में रखने के बाद अगले दिन 6 मई को ले जाकर के किसी उसको बहते हुए नदी में ले जाकर के प्रवाहित कर दे। देखिए, प्रवाहित करिएगा, फेंकिएगा नहीं। प्रवाह करना और फेंकना दोनों में अंतर होता है। प्रवाह करना अर्थात अच्छे से जल में उतर करके धीरे से गंगा जो है, गंगा जी में उसको प्रवाह कर देना। लेकिन फेंकना मतलब सिंपल सा ऊपर से ही फेंक देते हैं, वैसे करने से आपका काम नहीं होगा। आप उसको प्रवाह करिएगा तो आपके घर में जो कुछ भी बुरी नज़र होंगी आपके घर में बरकत होने लगेगी। और यदि अगला हमारे उपाय गुरुजी ने बताया है कि यदि आपके ऊपर मांगलिक दोष हो, शनि दोष हो, कुंडली दोष हो या किसी प्रकार का कोई दोष हो, राहु का दोष हो, तो आपको इसके लिए आपको क्या उपाय करना है कि एक लोटा लीजिएगा। लोटा यदि पीतल का लोटा होता हो तो बड़ी अच्छी बात है। एक लोटा में पूरा भर करके चावल लीजिएगा, अच्छा चावल, फ्रेश चावल लीजिएगा। लोटा में चावल रख करके आप जहां पर भी आपका पूजा स्थान हो उस जगह पर आप जो है ये सूतक काल में ही रख दें। उसके बाद से अगले दिन उस पूरे लोटा का चावल को क्या करके एक लाल कपड़ा में बांध करके ले जाकर के किसी मंदिर में दान कर दे या किसी भिखारी को दान कर देते। इससे क्या होता है कि जो आपका मांगलिक दोष रहते हैं, जो शनि दोष रहते हैं, जो राहु का दोष रहता है, वो आपके ऊपर से हट जाते हैं और सदा के लिए मुक्ति मिल जाती है।
अगला उपाय हमारे गुरुजी ने बताया है, यदि आपको दुर्भाग्य से बचना हो, आपका भाग्य साथ नहीं दे रहा हो, तो उसके लिए आपको क्या करना है, चावल का आटा लेना है। यदि आपके घर पर नहीं है तो मार्केट से जा कर के खरीद लीजिए। चावल का आटा लेकर के आपको उसको भगवान के स्थान पर आपके घर में पूजा जो हो उस जगह पर रख दें और अगले दिन उसका जो है छः मई के दिन उस चावल के आटों को रोटी बनाते ग्यारह रोटी बनाएं, ग्यारह रोटी आप उसको बनाएं और ग्यारह रोटी बनाने के बाद उस सभी रोटियों के ऊपर जो कुछ गुड़ के टुकड़े, कुछ गुड़ रख दें, कुछ भेली रख दें और उन भेलियों को ले जा कर के गाय को खिला दें। उन भेली और रोटी को ले जा कर के गाय को खिला देते हैं। ऐसा यदि आप कर देते हैं तो आपका जो है दुर्भाग्य से बचेंगे और आपके साथ में हमेशा भाग्य जो है उन्नति रहेगी, आपका भाग्य जो प्रबल होता रहेगा, आपके जो कुछ भी ग्रह दोष रहेंगे सभी प्रकार के भाग्य जो है सब कुछ आपके साथ में रहेंगे। तो बस गुरुजी ने जितने भी उपाय आपको बताएं ये मुट्ठी चावल से, यदि आप लोग जानते हो तो बड़ी अच्छी बात है, कुछ लोग जानते भी हैं तो बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों के लिए। और हम लोग फिर से मिलेंगे एक नए वीडियो में नए जानकारी के साथ में।